हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शांति जोशी Shyama gardening में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको कुछ परमानेंट फूलों के पौधे दिखा रही हूँ और इन्हें कटिंग से लगाना बहुत ही आसान है। ये सारे पौधे काफ़ी महंगे मिलते हैं और हम कटिंग लगाकर इनके काफ़ी प्लांट फ्री में तैयार कर सकते हैं। दिसंबर और जनवरी इस समय आप इनकी कटिंग लगा लें और ढेरों प्लांट आप फ्री में तैयार इसके कर सकते हैं। एक एक करके मैं सारे प्लांट आपको दिखाऊंगी और ये सारे प्लांट जो हैं ये काफ़ी महंगे मिलते हैं और फ्री में हमारे सैकड़ों प्लांट इस समय तैयार हो सकते हैं। तो वीडियो पूरा देखिएगा दोस्तों, ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि मैंने किस ढंग से आप कटिंग लगाई हुई है और आप भी इनकी कटिंग लगा लें। अगर आपके पास ये पौधे हैं तो फ्री में आपके कई पौधे तैयार हो जाएंगे और गर्मी आते आते ये फ्लावरिंग के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। तो पहला पौधा है कामिनी। कामनी की आप जब भी कटाई छटाई करें तो उसमें जो भी कटिंग निकलती है उसे आप कटिंग लगा लें, क्योंकि कामनी की पतली से पतली बारीक कटिंग और बेकार कटिंग भी आसानी से लग जाती है और इसके प्लांट काफ़ी फ्री में आपके तैयार हो जाएंगे। कामनी एक परमानेंट flowering plant है। ये देखिए, मैंने कुछ कटिंग लगाई थी इसकी, मैंने कटिंग की थी तो मैंने इसे ऐसे ही लगा दिया तो सारी की सारी कटिंग तैयार हो गई हैं। कामनी हमेशा फ्लावरिंग करने वाला एक खुशबूदार पौधा है और इसमें गर्मी में और बरसात में काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होती है और इनके फूलों से भीनी भीनी सी खुशबू आती है। देखिए, ये पौधा जो है ये बिल्कुल तैयार हो गया है और इसकी बहुत पतली जो स्टेम्प होती है वो भी लग जाती है। देखिए, एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जब आप कटिंग लगाएं तो मिट्टी को थोड़ा हल्का रखें, जिससे बिल्कुल मिट्टी सेट ना हो पाए और हल्की रहे, भुरभुरी मिट्टी रहे, तो उसमें रूट बहुत आसानी से डेवलप हो जाती है। देखिए कितने ज़्यादा पौधे तैयार हो गए हैं और इतनी पतली सी स्टैम्प है जिसको हम यूं ही फेंक देते हैं, तो फेंकिए नहीं और कटिंग से आप पौधे बना सकते हैं। ये पौधा काफ़ी महंगा मिलता है, वन फिफ्टी, वन हंड्रेड, वन फिफ्टी ऐसे प, प, इसकी कॉस्ट होती है और ये पौधा हमेशा हरा भरा बना रहता है, परमानेंट पौधा है, आप इसे आसानी से लगा सकते हैं। अगर एक पौधा आपके पास है तो इसे दोबारा आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कटिंग से ही आप इसके कई प्लांट बना सकते हैं। अब ये रूट बिल्कुल डेवलप हो गई है, अब इन्हें अलग अलग लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है ये। और पहले आप छोटे पॉट में लगाएं, फिर इसे बड़े पॉट में लगा सकते हैं। ये गर्मी आते आते फ्लावरिंग के लिए तैयार हो जाएगा। देखिए कितने खूबसूरत प्लांट बनकर तैयार हो गए और बहुत ही पतली स्टेम देखिए कितनी पतली है और रूट देखिए। बस इसे यूं ही कटिंग लगाएं और नॉर्मल मिट्टी में दबा दें, मिट्टी बहुत हल्की रखें।
देखिए, और मॉइस्चर बना के रखें तो कटिंग बहुत आसानी से लग जाती है। कितने खूबसूरत पौधे तैयार हो गए हैं। मैं ऐसे ही आपको सारे पौधे दिखाती हूँ, इस समय आप लगा लें। यह है एक्जोरा का पौधा। इस समय कुछ पत्तियाँ गिरा रहा है और उसके फूल भी सूख रहे हैं। तो इस समय अगर आप अपने पौधे की कटिंग कर रहे हैं तो ये पौधे आप लगा लें। इस समय भी आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। इसकी मैच्योर आप स्टैम्प ले लें इस समय और वो लगा लें तो ये देखिए लग जाती है। मैंने इसकी कटिंग से काफ़ी प्लांट इसके बना लिए हैं। ये देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है और ये पौधा भी काफ़ी महंगा मिलता है, वन फिफ्टी, वन हंड्रेड की कॉस्ट में ये पौधे मिलते हैं। तो अगर आपके पास एक प्लांट है तो आप इसको लगा सकते हैं। इस समय काफ़ी अच्छा मौसम है, आप लगा लें। दूसरा है पिंक चंपा। पिंक चंपा भी काफ़ी महंगा प्लांट मिलता है, ये थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड की कॉस्ट में हमारे वहाँ मिलता है और आप इसे कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। इसकी कटिंग भी कोई बेकार नहीं जाती है, बहुत आसानी से लग जाती है। तो मैंने पिंक चंपा की भी काफ़ी कटिंग तैयार कर ली है। देखिए मैंने इसे लगा दिया था और इस समय भी आप इसको लगा सकते हैं और ढेरों प्लांट इसके बना सकते हैं। इसकी जो भी कटिंग हमने लगाई थी उसकी पत्तियां बिल्कुल नहीं गिरी हैं, जैसी पत्तियां थी वैसी ही है और ये पौधा बिल्कुल तैयार हो गया है। देखिए कितनी रूट डेवलप हुई है। ये बीस दिन का रिजल्ट है और बीस दिन में मेरे पौधे तैयार हो गए हैं और बीस दिन में देखिए कितने ज़्यादा इसकी ज़बरदस्त रूट निकल के आई है और ये पौधा बिल्कुल तैयार है लगाने के लिए। हम इसे लगा सकते हैं। अगर हम इसे लेने जाएंगे तो थ्री हंड्रेड का ये मिलेगा। अब मैं दिखा रही हूँ चांदनी। चांदनी को भी कटिंग से आप आसानी से इस समय लगा सकते हैं। कि चांदनी की आप कटिंग कर रहे होंगे और क्योंकि फरवरी आते आते इसमें नई ग्रोथ शुरू हो जाती है, नई पत्तियां आने लगती है। इस समय ये पत्तियां भी गिरा रहा है तो चांदनी की कटिंग से आप काफ़ी प्लांट इसके बना सकते हैं। देखिए इतने ज़्यादा मैंने कटिंग ये लगाई थी और इसकी भी बेकार जो कटिंग पड़ी थी वही मैंने लगा दी तो वो सारी की सारी तैयार हो गई हैं। ये देखिए इसकी सारी रूट निकल के आ गई है। तो चांदनी की भी कटिंग आप लगा सकते हैं। चांदनी भी कई प्रकार की होती है, कई वैरायटी की चांदनी के प्लांट होते हैं। ये डबल पैटर्न में है, बड़ी चांदनी है, तो इसे भी आप कटिंग से लगाकर काफ़ी प्लांट बना सकते हैं और इस समय काफ़ी इसके प्लांट हो जाएंगे। बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है क्योंकि इस समय हम अपने पौधों की कटाई छटाई भी करते हैं और पौधे कुछ रेस्ट पीरियड में भी है तो कटिंग से ये लग जाती हैं। दिसम्बर और जनवरी का महीना ऐसा है ना ये पौधे ख़राब होते हैं और बहुत आसानी से लग जाते हैं। ठंडी भी पड़ रही है तो पौधे सूखने का डर कम रहता है। इस समय आप इनकी कटिंग लगा सकते हैं। देखिए मेरे सारे पौधे तैयार हो गए। अब मैं इसे छोटे-छोटे पॉटों में अलग शिफ्ट कर रही हूँ क्योंकि ये सारे पौधे एक ही पॉट में थे तो इस समय हम इन्हें छोटे-छोटे पॉटों में शिफ्ट कर देंगे। बाद में थोड़ा सा और बड़ा होने पर मैं इसे बड़े पॉट में लगा दूंगी। तो इतने पौधे मेरे एक ही प्लांट से इतने पौधे तैयार हो गए हैं और आप सैकड़ों पौधे इनके फ्री, फ्री में तैयार कर सकते हैं।
मिट्टी हमेशा पौधों के लिए अच्छी बनाएं, हल्की मिट्टी बनाएं, जिससे कि आपकी कटिंग आसानी से लग जाए। अगर आप टाइट मिट्टी बनाएंगे, सख्त मिट्टी होगी, चिकनी मिट्टी होगी, तो उसमें कटिंग आपकी डेवलप नहीं होगी। देखिए कितनी मैच्योर कटिंग मेरी बिल्कुल तैयार हो गई है और ये पौधा अब मरेगा नहीं और इतने सारे पौधे मेरे बनकर तैयार हो गए हैं चांदनी के। कटिंग से जब चाहें आप प्लांट बना सकते हैं और ये इस समय काफ़ी अच्छा सीज़न चल रहा है कटिंग लगाने के लिए और दिसंबर और जनवरी में आप इनकी कटिंग लगा लें और ढेरों प्लांट बना लें। गर्मियों में कटिंग सूखने का डर रहता है और इस समय मौसम में नमी है तो इस समय आप इनकी कटिंग लगा सकते हैं। फिर मैं आपको दिखा रही हूँ गुड़हल। गुड़हल की कई कई वैरायटियाँ होती हैं, आप मनचाहा गुड़हल लगा सकते हैं। और देखिए कटिंग में ही इसमें फ्लावरिंग शुरू हो गई है। ये अब मैं दिखा रही हूँ लहसुनिया। लहसुनिया की भी मैंने कटिंग लगा दी थी और ये बिल्कुल तैयार हो गई है और देखिए इसमें नई बेल भी आने लगी है और ये बिल्कुल मैच्योर हो गया है पौधा और अब लगाने के लिए बिल्कुल तैयार है। लहसुनिया भी एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत परमानेंट flowering plant है, इसे भी आप कटिंग से लगा सकते हैं। देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। ये प्लांट भी आप कटिंग से लगाएं। इस ढंग से आप कटिंग लगा के इसके ढेरों प्लांट बना सकते हैं। ये है देखिए पीस लिली। पीस लिली को भी आप साइड से प्लांट मल्टीप्लाई करते रहता है। मैंने एक इस स्टेम कट करके ऐसे लगा दी थी, तैयार हो गई। देखिए अब ये है दूसरी वैरायटी का ही हैबिकस है और हिबिकस को भी आप लगा सकते हैं। इस समय ये भी कटिंग के लिए बिल्कुल तैयार है। मैंने इसकी काफ़ी कटिंग तैयार कर ली है और ये मेरे पास बहुत सुंदर प्लांट है और इसमें ये मेरे को थ्री हंड्रेड का मिला था। थ्री हंड्रेड में मैंने इसमें काफ़ी कटिंग तैयार कर ली है और ये इसमें पीले रंग के फूल आते हैं। बहुत सुंदर दिखाई देता है ये प्लांट भी और ये भी कोई कटिंग मरती नहीं है इसकी, बिल्कुल जो भी कटिंग आप लगाएंगे वो तैयार हो जाती है। तो इसकी कटिंग भी आप लगाकर कई पौधे इसके बना सकते हैं। इसमें येलो कलर के फूल आते हैं और चार बजे करीब ये फूल खिलते हैं शाम के समय और बहुत सुन चार बजे तक खिलते हैं ये, शाम होते होते बंद हो जाते हैं। सुबह खिलते हैं और चार बजे तक ये पौधे रहते हैं। ये देखिए बहुत सुंदर दिखाई देता है ये प्लांट भी और अगर इसमें फ्लावरिंग ना आए तब भी ये बहुत सुंदर दिखाई देता है क्योंकि इसकी जो ये पत्तियां होती है पर्पल कलर की, ये बहुत सुंदर दिखाई देती है। आलमंडा, ड्वार्फ आलमंडा और इसकी ड्वार्फ आलमंडा या दूसरा आलमंडा, इसकी कटिंग अभी इस समय लगा लें आप तो ये आलमंडा की कटिंग भी लगा लें क्योंकि इस समय ये रेस्ट पीरियड की ओर जा रहा है और पत्तियां गिरा रहा है और इस समय फ्लावरिंग ये कम कर रहा है, तो इस समय इसकी कटिंग आप लगा लें। देखिए मैंने इसकी कितनी सारी कटिंग लगा ली है और मेरी सारी कटिंग भी तैयार हो गई है। इसकी कुछ पत्तियां पीली भी होने लगी है। यह है रूटिंग हार्मोन और इसकी जो भी छोटी सी कटिंग ले लें आप, इसे आप ये देखिए मिट्टी काफ़ी हल्की बनाई है मैंने और इसमें आप यूं ही लगा दें तो ये कटिंग तैयार हो जाएगी।
ये देखिए, इसकी क्योंकि नज़दीक नज़दीक हर एक इंच में इसकी नोट होती है और उससे ही रूट डेवलप हो जाती है। तो इस समय कटिंग के लिए ये, क्योंकि ये पत्तियाँ गिरा देगा फिर इसकी कटिंग आपकी बेकार जाएगी, तो इस समय आप इसकी कटिंग लगा लें। और देखिए मैंने कितने सारे प्लांट बना लिए हैं। ये देखिए, अब मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ कि इसमें देखिए छः सात सात तो इसमें तैयार हो गए हैं और ये देखिए सात आठ इसमें है। और देखिए रूट देखिए कितनी निकल के आ गई है और इतने सारे आलमंडा के प्लांट मेरे तैयार हो गए हैं। तो इस ढंग से आप इनकी कटिंग लगा लें और ढेरों प्लांट इसके बना सकते हैं। और ये भी काफ़ी महंगा मिलता है, one hundred, one fifty, eighty rupees, ऐसे कहीं कहीं अलग अलग नर्सरी में अलग अलग रेट हैं। तो इस ढंग से आप इनके प्लांट बना के कहीं इस समय बना सकते हैं, क्योंकि अगर हम इस समय नहीं बनाएंगे तो ये ख़राब हो जाएंगे पौधे पे। ये देखिए चाइना डॉल, ये भी कित काफ़ी महंगा प्लांट मिलता है और ये हमेशा फ्लावरिंग करता रहता है, काफ़ी लंबे समय तक इसके फ्लावर बंच में बने रहते हैं। और देखिए कटिंग में ही मेरे वहाँ फ्लावरिंग शुरू हो गई है, कितनी अच्छी इसमें फ्लावरिंग हो रही है। और ये पौधा काफ़ी महंगा मिलता है, ये तीन सौ रुपये का मिलता है पौधा। ये थ्री हंड्रेड का मैं लेके आई थी और देखिए कितनी रूट डेवलप हो गई है। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत प्लांट है और इस ढंग से आप इसके प्लांट बना सकते हैं और आपके फ्री में तैयार हो जाएंगे। अगर हम लेने जाएं तो थ्री हंड्रेड का एक प्लांट मिलता है। ये देखिए, और इसमें मेरी ये फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। ये देखिए दो प्लांट ये बन गए हैं और इसके अलावा भी मैं आपको दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा प्लांट बन गए। ये देखिए मैक्सिकन पिटूनिया, मैक्सिकन पिटूनिया भी एक परमानेंट प्लांट है और इसे भी आप कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। इस समय आप इनकी कटिंग लगा लें। देखिए कोई भी स्टेम ले लें, क्योंकि ये पत्तियां नहीं गिराता है, हमेशा ऐसे ही बना रहता है। तो आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं और इसके ढेरों प्लांट इस समय बना सकते हैं। बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। मैक्सिकन पिटूनिया भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। ये तीन कलर में आता है, पिंक, वाइट, पर्पल। बहुत आसानी से इसकी कटिंग लग जाती है। देखिए बहुत आसानी से आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं और एक ही प्लांट से आप इसके कई प्लांट बना सकते हैं। फ्री में आपके प्लांट बनकर तैयार हो जाएंगे। ये प्लांट भी काफ़ी महंगा मिलता है। ये वन फिफ्टी से लेकर वन हंड्रेड, वन फिफ्टी ऐसे ये प्लांट की कॉस्ट होती है और फ्री में आपके प्लांट बनकर तैयार हो जाएंगे। ये मैं जो लगा रही हूँ ये पिंक पिटूनिया है। देखिए मेरे प्लांट बनकर तैयार भी हो गए हैं। तो एक ही प्लांट से आप इनके सैकड़ों प्लांट बना सकते हैं।
देखिए कितनी अच्छी रूट निकल के आई है। एक बार अगर आपके पास मैक्सिकन पिटोनिया है तो आप उसके कई प्लांट बना सकते हैं और आपको दोबारा लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। देखिए कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं ये प्लांट और सारी रूट डेवलप हो गई है, कोई भी प्लांट ख़राब नहीं हुआ है। जितनी कटिंग लगाई थी सब के सब तैयार हो गई है। ये देखिए, ये बड़ा वाला गुड़हल है डबल पैटर्न में और इस पौधे की मैंने कटिंग की थी तो इसकी इतनी सारी स्टेम्प निकल आई है, तो इनको हम फेंकेंगे नहीं और इनको भी हम कटिंग से तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इसकी मैंने काफ़ी बड़ी बड़ी कटिंग ले ली है और ये सब के सब तैयार हो जाएगी। ये इस ढंग से हल्का हल्का सा हम इनको साफ़ कर लिया है और ये ले लिया मैंने नॉर्मल मिट्टी और एलोवेरा जेल में हम डुबा डुबा के इनको लगा लगा के हम इसे, मैंने एलोवेरा जेल को उसमें ले लिया है और इसे हल्का हल्का लगा के हम दबा लेंगे, लगा देंगे। देखिए इस समय आप अगर इसकी कटिंग लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से इस समय कटिंग लग जाती है। गर्मी में थोड़ी सी कटिंग का सूखने का डर रहता है, उसे सेमी सेड में रखो। अगर आप इसे यूं ही धूप में रख देंगे तब भी ये हो जाएगी, क्योंकि इस समय मौसम में नमी है और बहुत तेज़ी से कटिंग लग जाती है। देखिए ये मेरी कटिंग बिल्कुल तैयार हो गई है, नई नई इसमें पत्तियां आने लगी हैं और ये कटिंग बिल्कुल तैयार हो गई है। देखिए रूट भी बाहर निकलने लगी है। देखिए कितनी अच्छी कटिंग मेरी बनकर तैयार हो गई है और इसी ढंग से मैंने इसकी काफ़ी कटिंग लगा ली है। और ये मैं आपको दूसरा पॉट भी दिखाती हूँ कि किस ढंग से मेरी, ये देखिए कितनी ज़्यादा इसमें पत्तियाँ निकल आई हैं और सारे के सारे पौधे जितने मैंने कटिंग से लगाए थे सब के सब तैयार हो गए हैं। देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। अब यही है देखिए क्लांचो। क्लांचो को आप कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। मार्च में अगर आप इसकी कटिंग लगाएंगे तब हो जाती है, फरवरी मार्च में भी। और इस समय भी अगर आप इसकी कटिंग लगाएं तो इस समय भी आप हो जाएगी, क्योंकि अब ये फ्लावरिंग के लिए भी तैयार है। अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा पौधे हैं तो आप उनकी कटिंग लगा सकते हैं। और ये मेरे इतने सारे पौधे मैंने सफाई करी थी तो इतने सारे पौधे थे मैंने लगा लिया है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ ये पौधे, इनको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं और इतने ज़्यादा पौधे मेरे बनकर तैयार हो गए हैं। और ये देखिए कनेर, कनेर का पौधा भी कटिंग से लगाना बहुत ही आसान है। इस समय आप इनकी कटिंग लगा लें और बहुत आसानी से इसकी कटिंग हो जाती है। कनेर का पौधा भी एक ऐसा पौधा है जिसकी कटिंग बहुत सरलता से लग जाती है, तो आप इसकी कटिंग लगा लें। और क्योंकि ये इस समय फ्लावरिंग कम कर रहा है तो आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। ये भी एक परमानेंट flowering plant है, हमेशा हरा भरा बना रहता है और इसके भी काफ़ी कटिंग आप फ्री में तैयार कर सकते हैं। ये पौधा भी 100 से लेकर 150 तक मिलता है। ये देखिए मैंने चांदनी की कटिंग लगाई है और सारी की सारी कटिंग मेरी तैयार हो गई है और इतने सारे पौधे मेरे फ्री में बनकर तैयार हो गए चांदनी के, और उसमें फ्लावरिंग भी हो रही है। देखिए कितने सारे पौधे मेरे चांदनी के तैयार हो गए। तो चांदनी को भी आप कटिंग से लगा सकते हैं, बहुत ही सरलता से लग जाती है। ये देखिए एमरेलिस लिली, और इस समय आप इसको अलग-अलग लगा सकते हैं। ये है टिकोमा। टिकोमा के भी इस समय पत्तियां गिरा रहा है और मेरे वहाँ तो हल्की फुल्की इसमें फ्लावरिंग हो रही है। तो इस समय कटिंग से बहुत आसानी से टिकोमा के प्लांट भी आप लगा सकते हैं, क्योंकि गर्मी आते आते आपका पौधा बिल्कुल तैयार हो जाएगा। और ये फ्लावरिंग के लिए, क्योंकि फरवरी आते ही इसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ेगी और आपका प्लांट बिल्कुल मैच्योर हो जाएगा। यह है देखिए रूटिंग हार्मोन, और मैंने सारी कटिंग ले ली है और इसे रूटिंग हार्मोन में डुबोकर मैं एक एक करके सारे प्लांट लगा लूँगी। देखिए ये मैंने सारे डिप कर लिए हैं और ये नॉर्मल मिट्टी ले ली है मैंने, और मिट्टी बहुत हल्की बनाई है। देखिए इसमें आधी रेत आधी मिट्टी है और मैं एक एक करके सारे लगा दूंगी और सारे मेरे पौधे बनकर तैयार हो जाए। ऐसे ही करके मैंने टिकोमा के कई पौधे बना रखे हैं। तो ये फ्री में ही हमारे सैकड़ों पौधे, हज़ारों पौधे हम ऐसे ही बना सकते हैं। दोबारा हमको पौधे लेने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। अगर एक बार आपने पौधा लगा लिया है तो बार-बार आपको नहीं ख़रीदना पड़ेगा। और ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं, बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखाई देते हैं टिकोमा के प्लांट भी। टिकोमा भी कई कलर वैरायटी में मिलती है। इस ढंग से आप इसकी कटिंग लगा लें और सैकड़ों पौधे इसके तैयार कर लें। देखिए दोस्तों, अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं आपको अपने ऐसे ही प्लांट दिखा सकूं। और देखिए मैंने इसकी कटिंग लगा ली है और आप चाहें तो इस समय इसकी कटिंग लगा सकते हैं। Thank you.